हेलो बच्चों, लेट सी दी कोशन, दी कोशन से 900 डिस्टिंक्ट एंड डिजित नमबर आर फॉम्ट बाइ उसिंग 6, 8 और 9 ओंली, इस्मॉलेस्ट वैल्योफ फैन पॉर विच दिस इस पॉसिबल इस ऑप्शन ए 6, ऑप्शन भी 7, ऑप्शन सी 8, ऑप्शन दी 9, तो हमारका पर गीवन यह कि 900 डिस्टिंक्ट एंड डिजिट पर यह फॉम्ट की गई हैं बाइ यूजिंग नमबर 6, 8 और 9 ओंली, हमको तरह स्मॉलेस्ट वैल्योफ एन क्या पॉसिबल होगी, हमार पास यहाँ पे उप्शन है, कौर हम तराण में से मारा कौनसे उप्शन कोरेक्ट होगा? वर्स्ट ली, I will tell you, की कॉनसेप्ट, और इक यह कॉनसेप्ट आपके हल्प करेगा इस कोस्टिन को सूर्ड करने, तो हमार पास यहाँ पे की कॉनसेप्ट यह है कि, are, items can be arranged in N places with repetition. अब हम करेंगे इसकी concept की help से अपने question को solve करेंगे देख और question में given है कि 900 distinct and digit formed होई है by using the digits 6, 8 and 9 तो हमारा पर digit कितने पर 6 भी है, 8 भी है और 9 भी है हमने पर 900 and distinct number formed किये है तो 6, 8 और 9 को, इनको मैं देखो, हम इसे कोई मैं digit बनाता हूँ तो हम आते हैं जुरू नहीं का, अब बस 6a की बारा है, 8a की बारा है, 9a की बारा है हमारा पर से तीनों कर सकते हैं, हमारे तीनों ये repeat भी कर सकते हैं तो मैं इन तीनों को, n distinct place पर arrange कर सकता हूँ, 3 days to power n ways से तो हमारा पर का जगा कि यहां पर 6, 8 and 9 can be arranged at capital N places और हमारा पर बारापस के reputation तो allowed है, तो यह हमारा एक को लोजियां पर 3 raise to the power n k अब दिनों कैजियें कि यहां पर किसी coding question के coding, according to question हमारा question में ये चीज़ गीवन थी, कि 900 distinct and digit number ये हमारे तो हम्ड होए थे using of given three digits का use करके तो हमारा पर आदेगा कि यह 3 days to power n है, यह हमारा always greater than equal to तो किसके होगा 900 की और question के according आया है, तो मझेगा this implies that 3 raise to power n ये होगा हमारा greater than equals to, और यह पर कलिशिता में पर नहीं को 9 multiplied by 100 तो और जेगा this implies that 3 raise to power n is greater than equal to 3 square multiplied by 100 this implies that 3 raise to power n minus 2 ये होगा greater than equals to, ये होगा हमारा greater than equals to, तो ये हमारा 100 करने के both side divide कर दिया 3 square से, और हमने आपर वो value find करने है, जो करेगी हमारी इस condition को satisfy करूएयो करें, तो 3 raise to power klingen ह muchís 9k and 3 raise to power 27k and 3 raise to power 4 है तो गे इस हाऊ-ब सेभा कर एवर 3 raise to power 4 ये हे हमारा equal होता है 81K and 3 raise to power 5 हब य। गजा होता है ये हमारा equal होता है, ये हमारा equal होता है तो इसका मतलब हमार पास यहां पे यह है कि यह जो हमार उसे पर क्या होगा n-2 है यह होना चाहिए यह मारा greater than equals to 5k तो बड़ जेका this implies that n is greater than equal to 7 तो हमार पर शुट टो टो लिए पर कहा जाएगी n की 7 यह तुम को find करने है इसका मतलब यह है कि यह हमार option b है यह correct option है so the financial is option b is our correct option I hope you understood it well all the best thank you